विल्कम टो माई चैलेंग फिरेंज आज मैं बहुत दिनों बाद वीडियो अबलोड कर रहा हूँ और देखिये जो पीछे जो ड्रॉइंग है मैं उस पर ही काम कर रहा हूँ तो मैंने एक डेलीबरी आया है मेरे पास आज मैं अब ग्राफाइट के उपर काम कर रहा हूँ चा के साथ उसका सेयर भी कर रहा हूँ उसका अन्बॉक्सिं भी सेयर कर रहा हूँ देखिये इस पर फाइब एज भी टू भी फोड भी एंड शीक्स भी एन एईड भी मैं इसके साथ जो नॉर्माल ग्राफाइट में से लिए उसका कंपार करके भी दिखाऊंगा इससे सायद अब लोग कुछ मदद हो है मैं पहले नॉर्माल ग्राफाइट उसका रहा हूँ फेवर कश्टल का ही यूज कर रहा हूँ इसके बाद में एक टू भी लूँगा मेरा जो ग्राफाइट वाटर सॉल्वबल जो ग्राफाइट पिंसिल है मैं उसका जो नंबर है टू भी खास बात है वो वाटर से मिक्स्ट हो जाता है और यह लोग यह जो नॉर्माल ग्राफाइट पेंसिल आप देख रहे हैं मैं वाटर देने से कुछ नहीं पिगड़ रहे है वैसी रह जाता है पर जो वाटर से लिए ग्राफाइट पेंसिले वो वाटर से मिक्स्ट हो जाता ह उसे ड्राइंग में थोड़ा साला गलग इस्चार आप ला सकते हैं अगले वीडियो में आप लोग को दिखा दूंगा अगले कुछ दिनों के वीडियो में मुझे तभी पता नहीं है मैं कब मैं दूसरा पूरा डॉइंग कंप्लीट करके पूरा डॉइंग का वीडियो अपलोड कर सकता हूँ अभी मेरा टेस्ट एक्जम चल रहा है उसके बाद मेरा फाइनल एक्जम भी आ रहा है मार्च में इसलिए थोड़ा पढ़ने में धायन दे रहा है अब देख रहे है नॉर्माल गाफाइट से वाटर सलेवल गाफाइट बहुत ज्यादा डार्क होते हैं और साइन भी कम करते ह डार्क है अायभी आप देख़ेँ वाटर से वाटर कलर की तरह त्में यह मिक्ष्ट हो जाता है इसको सॉकड़े के बाद अब किर डूसरे हैं जाए देख रहा है अब अलग अलग जगह अब इसका अलग अलग इस्तिमाल भी कर सकती है मैं आभी graphite को ट्राई कर रहा हूँ वह सरे graphite को मैं ट्राई कर रहा हूँ और ये darwen onic का AB water soluble graphite है मैं इसको फिबर कस्तूल से पहले भाई किया था एक डार्क है और मीडियम है, मैं दोनों को एक पर दिखा देता हूँ यह डार्वेंड का मीडियम है पहले मीडियम आप देख लो यह मीडियम मुझे फेवर कस्टल का ही ज्यादा अच्छा लगा डार्वेंड से आप देख सकते मैं इसका डार्क बहले यूज़ करूंगा इसका डार्क और फेवर कस्टल का 6 भी इसका डार्क से ज्यादा डार्क है देखिए और इतना अच्छी तरह से वाटर से यह नहीं होता देखिए डार्क का ओवनिक रुकिए ओनिक से इसका नाम है ओनिक्स ठीकिये जो भी है मुझे फेवर कस्टल का ही अच्छा लागा मैं उसको यूस करूंगा और मैं जो ड्रोइंग अभी कर रहा हूँ उसके मैं डार्विन फेवर कस्टल का पेंसिल से काम करूंगा अब लोग देखेंगे कि अच्छी तरह होता है और डार्क भी होता है एक जल्दी मैं वीडियो कर लिया एंड थैंक्स पर वाचिंग अज के लिए इतना ही और इतने दीन वीडियो नहीं आने के लिए बहुत मैं क्या बुलू अब लोग मुझे माफ कर देना एंड थैंक्स पर वाचिंग बाई गाईज